नमस्कार दोस्तों आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर स्वागा थे और दोस्तों आज मैं आपको बताने माला हूँ कैसी यूनीक मसीन जिस मसीन के थूँ आप पसु आहर बना सकते हैं तो चलो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि यह machine किस प्रकार की है, पूरी machine का मैं description and explanation बताऊंगा कैसे machine काम करती है, तो चलो दोस्तों देखते हैं मसीन किस प्रकार की है दोस्तों यहां पर यह material आप देख पारे होंगे जिसे अब मक्का कहते हैं, यह मक्का है और इसके थुरू आप different different पसू आहर बना सकते हैं लाइक जैसे कि आप अगर चाहें तो बकरी के लिए भेंड के लिए या भैसों के लिए भी आप यहाँ पर आहर बना सकते हैं अब इस मसीन के अंदरम पहला जो इस टेप आता हो यह आता है यहाँ पर आपको material एड़ कर देना है इसे आप completely भर देंगे और यहाँ से यह conveyor के तुरू जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस conveyor के तुरू यह पूरा जो माल है वो इस machine के तुरू यहाँ पर निकलेगा और यहाँ से इस hopper में add होगा hopper में आने के बाद दोस्तो second step में क्या आता है यहाँ पर आपका जो माल है वो grinding होता है grinding होने के बाद वो इस hopper में गिरता है और यहाँ पर दोस्तों यह माल होने के बाद थोड़ा सामें आपको दिखा देता हूँ material किस प्रकार का बनता है इस तरीके से grinding हो जाता है और grinding होने के बाद वो material इसमें आ जाता है अभी दोस्तों यहाँ पर second step जो complete होता है तो third step में हम यहाँ पर आते हैं यहाँ से वो पूरा जो material है वो conveyor के थूँ यहाँ पर जाता है यहाँ पर आने के बाद यह mixer machine में add हो जाता है अभी दोस्तों जैसे mixer machine की बाद करें तो mixer machine में add होने के बाद वो complete material जो कि आप बनाना चाहते हैं पसू आहर के लिए वो यहाँ पर mixing होता है mixing होने के बाद one by one वो सारा का सारा जो माल है वो mixing हो जाने के बाद कुछ इस तरीके का material यहाँ पर आ जाता है और वो material यहाँ पर आने के बाद यहाँ से conveyor के थूँ वो माल अगेन यहाँ से यहाँ पर जाता है और यहाँ पर आने के बाद जिसे इस machine में गिराया जाता है तो यहाँ पर वो material गिरता है और गिरने के बाद यहाँ से वो cattle feed का जो palette बनता है वो यहाँ पर बनने लगता है तो दोस्तों यह machine के अंदर यह सारी process है जिससे हम लोग करने वाले है और दोस्तों मैं आपको practically दिखाऊंगा कैसे पसु आहर बनाया जाता है ताकि आपको perfect idea है तो चलिए दोस्तों machine को चालू करते हैं और one by one पूरा एक practical way में देखते हैं stay tuned तो दोस्तों अभी हम जा रहे है production का पूरा एक demonstration देखने किस तरीके से पसु आहर बनाया जाता है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो material हमने आपको दिखाया था वह material हम one by one यहाँ डालने जा रहे हैं और आपको दिखाएंगे कैसे यह conveyor machine पूरे म material automatically ठीच लेती है तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर हमने पूरा यह tank को भर दिया है और यहाँ पर आप देख पाएंगे पूरा का पूरा material यह machine फीचती जा रही है अभी दोस्तों मैं थोड़ी दिर में आपको यह भी दिखाऊंगा कि किस तरीके से material यहाँ से जात है यहाँ पर production निकाला जा रहा है और यहाँ पर grinding process अभी चाली है तो यहाँ पर दोस्तों आसानी से यह machine किसी भी material को यहाँ पर grinding कर देता है और जैसा grinding होता जाता है आटोमेटिकली यहाँ पर पूरा material एड़ होता है और conveyor के तुरू वह आगे जाता है तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी चालू है conveyor का जो material खीचने का process है दोस्तों आप देख पाएंगे यहाँ पर यह material अभी एड़ हो रहा है और यहाँ से machine इसे खेस की ज चालू है और यहाँ पर देख सकते हैं यह जो machine है यह है mixer machine जैसे जैसे यहाँ पर जो material आप डालेंगे वो यहाँ पर mixing होगा mixing होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पाओगे इसे hopper कहते जो पूरा mixing material हो यहाँ पर उतरेगा और इस तरीके से पूरा hopper भर जाएगा और दोस्तों यहां से यह चीज़े होती होती conveyor के थूँ यहां पर आएगा और जिस तरीके से आप देख पाएंगे यहां पर अभी conveyor चालू है और यहां पर आप देखेंगे one by one material यहां पर add होता जाएगा तो दोस्तों आप देख सकते हो तक का production निकालने की capacity रखता है और दोस्तों यह one of the best machine है जहां पर आप पसू आहर बना सकते हैं और आपका जो भी animal है वो यह machine का आहर खाएगा तो दोस्तों बहुत ही जादा high quality उसका health बनेगा दोस्तों यह है one of the best machine जहां पर आप आपके इसाब से pallets बना सकते हैं जो की आप आपके different different जानवरों को खिला सकते हैं तो चलिए दोस्तों यहां के जो engineer है उनी से हम बात करेंगे और उनी से जानेंगे कि यह machine का क्या use है और कहा कहा यह machine काम में आती है तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं यहां पर जो sigma tech के इंजीनियर है उनका स्वागत करूँगा और उनी से हम समझेंगे कि दोस्तों किस प्रकार की यह machine है क्या इसका benefits है और कौन-कौन इस machine के तुरू अपना खुद का business start कर सकता है तो दोस्तों सबसे पहले तो हम इंका स्वागत करेंगे सर आपका हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है सर जी हमारे वीवर्स को बताई है कि यह machine क्या है कहां पर इसका use हो सकता है और इस machine से हम क्या-क्या चीज़े बना सकता है यह जो हमारी सिगमाटेक एंजीनिरिंग का जो केटल फिड पैलेट जो machine है वो आप लगू उद्योग में आप डाल सकते हो यानि कि इसमें पढ़ाई लिखा की जरूरत नहीं होता है यानि कि कोई भी आदमी यानि कि जो अपना बिजनेस स्टार्ट अप करना चाहता है तो यह machine purchase करके अपना यह business आगे बढ़ा सकता है लेकिन यह machine जो है यह वाला जो machine है जो गाय भेस जो गोड़े वगरा होता है यानि कि बकरा वगरा जो होता है यानि कि जो फार्मल लोग जो होता है यानि कि घर पे भी थोड़ा थोड़ा वो पसू लोग रखते है तो उनको palette बना बना के आप market में sell कर सकते है सर जैसे कि हम देख सकते हैं यहाँ पर इतनी giant इतनी बड़ी machine है तो इसके लिए किस प्रकार के लोग इस machine को buy करें और अपना खुद का business start इसमें क्या है कि कोई लोग अपना automatic plant बनाना चाहता है यानि कि automatic में क्या है कि labor कम लगे यानि कि जो अपने पास जो grinding machine है जो screw conveyor है यानि कि जो mixer machine अगर आप नस्दिक से दिखाते हैं हमारे viewers को और अच्छी तरह से idea है दोस्तों चलिए आपी के लिए यहाँ पर सारी चीज़ों को one by one हम समझते हैं तो यहाँ पर हमें सर्फ पूरा explain करेंगे यह जो screw conveyor है यानि कि जो grinding machine में कि कोई आदमी उपर उचक कर डाल नहीं सकता है तो इसलिए हमने जो आदमी वगरा जो होता है तो बैट के अपना यहाँ से धान वगरा वो डाल सकता है यानि कि जो उसको grinding करना है वो यहाँ पर recipe उसी साब से वो डाल सकता है यानि कि यह वाला जो मसीन है यह वाला एक grinding machine है यानि कि grinding machine में से grind होता है और powder गिरता है तो उसके लिए जो यहाँ powder एकठा हुआ तो उसी के मारफद वो डायरेक्ट मिक्सर में जाता है मिक्सर में जाके अपना जो सारा पावडर इसमें गिरेगा और इसी में जो मिक्सर में जो है यानि कि जो जो सारा पावडर जो आया जो पावडर जो सारा आया उसी में आपका जो केमिकल वगेरा यानि कि जो गुड का पानी है ओ जो खाने वाला तेल है यानि कि जो अंदर करना के लिए ओड़ना करने के लिए लिक्विड या ता हैauen geben ू बडल यानि कि मजबुत पकड़ाlett मजबुत बनाने के लिए वह सारा किमिकल कि दोस्तो किकि प्रकार कि पैलेप होती है उसमें च्टीस मजबुत कर रहूं कि तरीक की होनी चाहिए यह जो बाइंडिंग किया हुआ है यह बाइंडिंग करने के लिए सारा जो ओइल वगएरा गुड़का पानी वगएरा डालना पड़ता है बरोबर तो इसमें ऐसा नहीं है कि एक रेशीपी से पैलेट बन जाएगा यानि कि अपने जो डॉक्टर के सला के अनु आइए यहां नहीं जो बिलाती है यानिकी सर मसीन इक ही और इसके लिए डिफ्रेंट-डिफ्रेंट डिफ्रेंट रटाइप का हम यहां पर आहार बना सकते है कि अलikes चाहिए जांबरोके लिए जस्जस दोस्तों आपके डॉक्टर Mir ऐसे हुद साथ Metropolitan Edqua पर दिशन करना होगा उनसे समझना पड़ेगा कौन से जानवर को क्या निट्रीचिन चाहिए क्या विटामिन्स चाहिए वह उसके हिसाब से आप यहां पर यह मसीन के तुरू डिफरेंट फ्रेंट आप फूड वगरा बना पाएंगे आहरक तोर पर अचा सर थोड़ा सामय य जो मसीन है यह गाओ के लोग क्या इसका बिजनेस कर सकते हैं यानि कि यानि कि अब पहले जैसा सर्जीर ने रहा है अब जो डिजिटल यूग हो गया है अब लोग मार्केट में अब जो पड़े लिखे नहीं है वो भी ज्यादा तक समझते हैं कि अब खुद का खुद एडिया होता है कि इतना में अपने पास है इतना इतना मटिरियल मेरे पास है अगर मेरे खेत में होता है तो वो लोग क्या है कि इसका जो सारा रेसीपी करके अपना पैलेट बनाता है अपनी गाए बेंस के लिए भी बनाते हैं और नियर बाई इनके रिलेटिव यानि कि ग तो उसके पास वो पैलेट इस तरह से वो सेल करता है तो दोस्तों अगर हम बात करें तो यह बिजनस बहुत ही प्रॉफिटेबल हो जाता है कि आप एक ही मसीन से डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पसु आहर बना सकते हैं और उसे मार्केट में भी सेल कर सकते हैं और साथी सा लगोगा तो लाइक करिए शेर करिए सब्सक्राइब करिए और किसी प्रकार का क्वेरी है उपर दी के नंबर पे कॉल करिए दोस्तों अभी हम कुछ कुछ क्वेस्टेंस लेते हैं जो की बहुत ही इंपोर्टेंट है अगर आप यह मसीन लगाना चाह रहें तो आपको जान डिफरेंट आप डाय वगरा लगा सकते हो के चार एमेम पांच एमेम छे एमेम साथ एमेम के आठ एमेम जो भी लगाना चाहते हो तो उसी हिसाब से डाय के अनुसार वो प्रोडॉक्शन निकलता है अभी जो अमने जो डाय लगाया हुआ है वो छे एमेम की है यानि कि जो आपका जो प्रोडॉक्शन पर हंवर 600 से 700 Kg पर हवर केपेसिटी का मसीन है अगर आपको आठ इमेम की डाय लगासकते हो अलगा लगाना चाहते हो तो उसमें प्रोडॉक्शन रहेगा 900 के पर यानि कि 950 यानि कि 100 Kg मानके चलू अचा सर जैसे कि अगर हम बात करे profit margin की तो पर केजी आपका ये कितना कोस्टिंग जाता है एक सर जी recipe के उपर डिपेंड है यानि कि आप होटल में खाना खाना खाने के लिए जाते हो तो 100 रुपय वाली भी डिस मिलते है 300 वाली भी मिलते है 600 वाली भी मिलते है और 5000 वाली भी मिलते है ठीक है तो वैसा इस पैलेट में है कि आप क्या क्या चीज अगर अंदर recipe में डालते हो अगर आप कोई local oil यानि कि ओ जो फैंक देने वाला तेल यूज करते पैलेट में तो आपका कोस्टिंग नीचे जाएगा कोई यानि कि जो recipe आप बनाते हो यानि कि आप घर पे 20 रुपया वाली भी recipe बनाते हो तो मार्केट में 50-60 रुपय में चलती है जो लोग घर में खरीदते है पैलेट अगर आप recipe अच्छी बनाओगे 60-70 वाली तो उसी हिसाब से गाय बेंस गोड़ा वगएरे को उसी हिसाब से प्रोटीन वगएरा मिलता है तो सर यह दो सर ने बदाया है कि किस प्रकार से जैसा आपका आहार होगा वैसा आपका कोस्टिंग होगा चलिए दोस्तों समझते हैं कि electric consumption कितना होता है यह machine electric कितना सर इलेक्टिक की बात करें तो सर फरह आर्वर आपका आट से नोव युंट बिदली का दो ऩह pit टाइगा जैसा पर एकजामपल अगर ऐसे कोई कौककाता के देख रहा है वेस्ट बंगाल से देख रहा है अगर कोई साउच से देख रहा है तो सर अगर उनको यह मसीन अगर लेना है तो दैट विल भी पॉसिबल कि आप वहां तक भेशते हों सर हमारे यहां पर ओनलाइन जो रिक्वार्मेट आती रहती है तो लोग अपना जो वीडियो बगेरा देखकर हमें कॉल कर लेते कि हम आ नहीं सकते हम मसीन मंगवाना चाहते तो कैसे करें तो हम उसको फॉन पर मारफ़त यानि की वीडियो कॉल मारफ़त उनको समझाते और या वीडियो कॉल मारफ़त हम समझा देते हैं तो दोस्तों यह थे सारे आपके क्वेस्चन जो मैं चाहरा था कि कवर करूं अगर दोस्तों आपका भी कोई भी क्वेस्चन आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईए ताकि हमें भी आइडिया तो कि हम कस्टमर और जो भ कर सके और ज्यादा इंफोर्मेशन के लिए उपर दिये के नंबर पर कॉल करिए का आपको सारी इंफोर्मेशन वहाँ पर मिल लाइए तो दोस्तों आई होप वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो शेर करो और सब्सक्राइब करो हमारे यूट्यूब चैनल को ताकि इसी